आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, आइए देखते हैं एक प्रश्न। निम्नलिखित फलन की सांतत्य पर विचार कीजिए। और फलन क्या है? F x बराबर x प्लस दो। अगर x जो है वो ज़ीरो से छोटा है और यही माइनस एक्स प्लस दो के बराबर है, अगर x जो है वो ज़ीरो से बड़ा या बराबर है, तो इस फलन की हमें सांतत्यता की जांच करनी है। तो और हम वो किस पर करनी है? X बराबर ज़ीरो पर। क्यों? क्योंकि ये फलन x बराबर ज़ीरो पर ही परिभाषित किया गया है कि भाई x बराबर ज़ीरो पर ये है, x से छोटे पे ये है कि यानी ये x बराबर ज़ीरो पर ही ये फलन टूट रहा है। ठीक है, तो अब हम x बराबर ज़ीरो पर फलन की परिभाषा देखेंगे। फलन किसके द्वारा परिभाषित है? माइनस एक्स प्लस दो के द्वारा परिभाषित है। तो अब हम फलन का मान निकालते हैं। अब देखिए, किसी फलन के सतत होने की जो शर्त होती है वो ये होती है कि फलन का मान, ठीक है, और उसका जो क्या होता है, लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट, ये तीनों आपस में क्या होनी चाहिए? बराबर होनी चाहिए। तो अगर ये तीनों बराबर हैं उस बिंदु पर, तब जाके हम कहते हैं कि फलन सतत है। तो इसलिए पहले हम फलन का मान निकाल रहे हैं, तो वो कितना आ जाएगा? माइनस का ज़ीरो प्लस दो, यानी कि ये हो जाएगा दो। ठीक है, इसको हम कह देते हैं समीकरण एक। अब इसके बाद हम क्या निकालेंगे? इसकी आर एच एल निकालते हैं। तो आर एच एल कैसे निकलेगी? आर एच एल निकालने के लिए हम इसमें क्या करेंगे? लिमिट x टेंडिंग टू क्या है? ज़ीरो है, और आर एच एल है इसलिए कुछ जुड़ेगा, तो हमने मान लिया कि हम यहाँ पर क्या जोड़ेंगे? एच जोड़ेंगे, और एच बहुत छोटा है, लगभग ज़ीरो के बराबर है, तो क्या हो जाएगा? एफ ज़ीरो प्लस एच हो जाएगा। तो ज़ीरो प्लस एच का मतलब क्या है कि ज़ीरो में कुछ जुड़ रहा है, ज़ीरो में कुछ जुड़ेगा, ज़ीरो से बड़ा हो जाएगा। तो ज़ीरो से बड़ा होगा यानी फलन की यही वाली परिभाषा लगेगी, माइनस एक्स प्लस टू। तो अब जब हम ये यहाँ पे लगाएंगे तो कितना हो जाएगा? Limit h tending to zero, ये हो जाएगा माइनस का ज़ीरो प्लस एच और प्लस का टू। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा? ये आपका यहाँ से हो जाएगा limit h tending to zero, और ये हो जाएगा आपका माइनस का ज़ीरो माइनस का एच और प्लस का दो। ठीक है, और इसमें जब हम लिमिट रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा? ज़ीरो प्लस दो। ठीक है, तो ये भी कितना हो जाएगा? ये भी दो ही हो जाएगा। तो ये आपकी कौन सी समीकरण हो गई? ये आपकी समीकरण हो गई दो, और ये किसका मान है? आर एच एल का। ठीक है, अब हम निकालते हैं एल एच एल। तो एल एच एल का मतलब क्या है कि limit x tending to zero minus, क्योंकि ये लेफ्ट हैंड लिमिट है तो उसमें से कुछ घटेगा, तो हमने मान लिया कि हम एच घटा रहे हैं। ठीक है, तो एच बहुत छोटा है, लगभग ज़ीरो के बराबर है, तो क्या हो जाएगा? ज़ीरो माइनस एच। तो ज़ीरो में से एच घट रहा है, इसका मतलब ज़ीरो से छोटा, तो ज़ीरो से छोटा यानी ये लगेगी शर्त, यानी फलन की ये वाली परिभाषा लगेगी x प्लस दो। तो क्या हो जाएगा फलन की परिभाषा यहाँ से? लिमिट H tending to zero x की जगह पे हम क्या रख देंगे? ज़ीरो माइनस एच और प्लस दो तो है ही है। तो ये कितना हो जाएगा? ये आपका यहाँ से हो जाएगा limit h tending to zero minus h plus दो। अब इसमें हम क्या करेंगे? लिमिट रख देंगे तो ये भी दो ही आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर एल एच एल भी क्या आ चुका है? दो आ चुका है। तो समीकरण एक, दो और तीन की तुलना कर देंगे। समीकरण एक, दो व तीन की तुलना से। तो जब इन तीनों की तुलना करेंगे तो तुलना से आप देखेंगे कि जो लेफ़्ट हैंड लिमिट है, राइट हैंड लिमिट है और जो फलन का मान है, ये तीनों आपस में बराबर हैं। यानी कि एफ़ ज़ीरो बराबर है राइट हैंड लिमिट के और ये बराबर है लेफ़्ट हैंड लिमिट के, ठीक है। और चूँकि ये तीनों बराबर हैं इसलिए x बराबर ज़ीरो पर फलन कौन सा f(x क्या है? सतत है, ठीक है। यही हमें इसकी जांच करनी थी।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।